जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण सूचकांक यानी कि इंपॉर्टेंट इंडेक्स को डिस्कस करेंगे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस टॉपिक से हर एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इंडेक्स से आप लोगों को तीन चीजें पढ़ना है। एक तो हमें पढ़ना है इंडिया की रैंक, ठीक है, कि इंडिया की रैंक क्या रही है। दूसरी आपको पढ़ना है कि वो इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है, किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है। तीसरा आपको पढ़ना है टॉप कंट्री कौन सी रही है, ठीक है। तो टॉप थ्री कंट्री को भी हम डिस्कस करेंगे। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लें। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या रही है? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भारत की रैंक पूछा जाता है। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत एक सौ इकसठवें स्थान पर रहा है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब हम सारे फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हम बात करें विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक की, तो ये रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। और मीडिया की स्वतंत्रता के मामले में 180 देशों में से भारत एक सौ इकसठवें स्थान पर रहा है। वहीं 2022 में अपन 150वें स्थान पर रहे थे। अंतिम पायदान की बात करें तो उत्तर कोरिया जो है ये अंतिम पायदान पर यानी कि 180वें स्थान पर रहा है। ओके, हम बात करें टॉप थ्री कंट्री की, तो नॉर्वे पहले स्थान पर है, आयरलैंड दूसरे स्थान पर और डेनमार्क तीसरे स्थान पर। इस प्रकार से हम सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, सारे इंडेक्स को डिस्कस करेंगे। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, वर्ल्ड हैप्पीनेस index 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा है? तो हम बात करें दुनिया का सबसे खुशहाल देश की, तो ये है फिनलैंड। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिटेल की हम बात कर लेते हैं तो यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क के द्वारा जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस index 2023 में फिनलैंड लगातार छठवें साल दुनिया का सबसे खुशहाल देश बन गया है, ठीक है। हम बात करें भारत की रैंक, तो भारत इस इंडेक्स में 126वें स्थान पर रहा है। टॉप थ्री देशों की बात करें, फिनलैंड पहले स्थान पर, डेनमार्क दूसरे स्थान पर और आइसलैंड तीसरे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र लोकतंत्र कोष में सबसे बड़े दानकर्ता देशों की सूची में भारत किस स्थान पर है? तो सबसे बड़े दानकर्ता देशों की सूची में अपना देश भारत जो है ये चौथे स्थान पर है, ठीक है। पहले स्थान की बात करेंगे तो अमेरिका पहले स्थान पर है, ओके। और दूसरे स्थान पर कौन सा देश है? तो स्वीडन दूसरे स्थान पर है और जर्मनी जो है ये तीसरे स्थान पर है और अपना भारत देश जो है ये चौथे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अपना देश भारत जो है ये लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में अड़तीसवें स्थान पर रहा है। अब डिटेल की बात कर लेते हैं तो लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक देशों को व्यापार लॉजिस्टिक के प्रदर्शन में आने वाली चुनौतियों और अवसरों की पहचान करने में मदद करता है। भारत इस सूचकांक में एक देशों में से अड़तीसवें स्थान पर रहा है। पहला स्थान रहा है सिंगापुर का। और इस इंडेक्स को कौन जारी करता है? तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये इंडेक्स जारी किया जाता है। बताइए, वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार भारत आतंक आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में कौन से स्थान पर रहा है? तो हम बात करें टेररिज्म इंडेक्स की, तो इसमें अपना देश भारत जो है ये तेरहवें स्थान पर रहा है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डिटेल की बात कर लेते हैं तो वैश्विक आतंकवाद सूचकांक के अनुसार आतंकवाद प्रभावित देशों में अफगानिस्तान ये पहले स्थान पर है, ठीक है। अपना पड़ोसी देश पाकिस्तान ये छठवें स्थान पर है। अपना देश भारत जो है ये तेरहवें स्थान पर है। और इसको किसके द्वारा जारी किया गया? Institute for Economics and Peace, ये ऑस्ट्रेलिया की एक संस्था है, तो इसने ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स को जारी किया है। दोस्तों इसी प्रकार से जिस प्रकार से आज के इस वीडियो में हम इंडेक्स और ranking को पढ़ रहे हैं, यदि आपको साल भर के सारे टॉपिक पढ़ना है बिल्कुल कम समय में और आसान भाषा में, तो आप हमारी ई बुक को बाय कर लीजिए। इसमें पूरे साल के Current Affairs आपको मिल जाएंगे, ठीक है। फर्स्ट वाली जो ई बुक दिख रही है इसमें टॉपिक वाइज Current Affairs दिया गया है और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सारे इस ई बुक के अंदर दिए गए हैं। और जो सेकंड वाली ई बुक है ये सामान्य विज्ञान की ई बुक है, ये भी टॉपिक वाइज हमने बनाई है। तो अभी हमारे चैनल चैनल पर दो ई बुक आपको मिलेंगी, एक है Current Affairs की ई बुक और एक साइंस की ई बुक। तो मैं गारंटी से बोल सकता हूँ यदि आप इन ई बुक से तैयारी करेंगे तो Current Affairs और साइंस में बहुत ही अच्छा स्कोर करके आएंगे। और आपको पता है ये जो साइंस की ई बुक है ये केवल ट्वेंटी नाइन रुपीज़ की ई बुक है और Current Affairs की ई बुक फिफ्टी नाइन रुपी की ई बुक है। तो फटाफट से बिना किसी देरी के ई बुक को आप बाय कर लीजिए और एग्जाम में सिलेक्शन की तैयारी कर लीजिए। बताइए अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत की ranking क्या रही है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना देश भारत जो है ये बयालीसवें स्थान पर रहा है। ओके, डिटेल की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत 55 देशों में से बयालीसवें स्थान पर रहा है। 2022 में तैंतालीसवें स्थान पर था और अभी इस इंडेक्स का दसवां संस्करण जारी किया है और ये यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर के द्वारा जारी किया गया। और इस सूचकांक में टॉप थ्री देशों की बात करें, अमेरिका पहले स्थान पर, यूके दूसरे स्थान पर और फ्रांस तीसरे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा ranking 2023 के अनुसार भारत की फुटबॉल टीम किस स्थान पर है? तो फीफा ने अभी नई ranking जारी करी है और इसके अनुसार जो भारत की फुटबॉल टीम है ये 101वें स्थान पर है। ओके, हम बात करें दोस्तों तो फीफा ने अप्रैल 2023 में नई ranking जारी करी। भारत की फुटबॉल टीम दुनिया में 101वें स्थान पर है और टॉप थ्री देशों में अर्जेंटीना की फुटबॉल टीम पहले स्थान पर, फिर दूसरे स्थान पर फ्रांस की टीम और तीसरे स्थान पर ब्राजील की टीम रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस index 2023 में निवेश के मामले में भारत की रैंक बताइए।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडेक्स में भारत की रैंक रही है पांचवी। और हम बात करें कि ये जो ए आई इंडेक्स है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो अमेरिका की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा इसको जारी किया जाता है। और भारत साल 2022 में एआई आधारित उत्पादों और सेवाओं की पेशकश करने वाले स्टार्टअप में निवेश पाने के मामले में दुनिया में पांचवें स्थान पर रहा है। पहले स्थान पर रहा है अमेरिका, दूसरे पर चाइना और तीसरे पर रहा है यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स की एनुअल वर्ल्ड बिलियनियर लिस्ट 2023 के अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं मुकेश अंबानी। ओके, तो हम बात करें डिटेल की तो फोर्ब्स ने 4 अप्रैल को एनुअल वर्ल्ड बिलियनियर्स लिस्ट 2023 जारी करी है। इस लिस्ट के अनुसार भारतीय उद्योगपति मुकेश अंबानी को अमीरों की सूची में एशिया में प्रथम और दुनिया में नौवां स्थान मिला है। याद रखना, एशिया में प्रथम है मुकेश अंबानी और दुनिया में नौवें स्थान पर हैं। यदि हम सबसे अमीर व्यक्तियों की बात करें पूरे दुनिया के, तो जो बर्नार्ड अर्नोल्ड एंड फैमिली हैं ये पहले स्थान पर, एलन मस्क दूसरे स्थान पर, तीसरे स्थान पर हैं जेफ बेजोस। और अमेरिका के, सॉरी, अपने देश भारत के जो मुकेश अंबानी हैं ये दुनिया में नौवें स्थान पर हैं और एशिया और भारत में पहले स्थान पर हैं। भारत के गौतम अडानी जो हैं ये पूरी दुनिया में चौबीसवें स्थान पर हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री बने हैं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री Jagan Mohan Reddy. B option correct हो जाएगा। यदि हम डिटेल की बात करें तो भारत के 28 राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों में कुल कितने सीएम होते हैं, कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभाएं होती हैं, तो 28 राज्यों में और दो केंद्र शासित प्रदेशों में सीएम होते हैं। ठीक है, तो इनमें से टोटल 30 सीएम में से 29 तो करोड़पति हैं। ठीक है, इनमें से आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी 510 करोड़ के साथ में इस लिस्ट में सबसे ऊपर हैं, यानी कि सबसे अमीर मुख्यमंत्री हैं। और वहीं पश्चिम बंगाल की जो सीएम है ममता बनर्जी, इनके पास में सबसे कम संपत्ति है, केवल 15 लाख रुपए की संपत्ति इनके पास में है। अब बताइए, पहली जल शक्ति जनगणना 2023 के अनुसार भारत में सबसे ज़्यादा जल संरचनाएं किस राज्य में हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा जल संरचनाएं हैं। यदि हम डिटेल की बात करें तो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा पहली जल शक्ति जनगणना 2023 करी गई और इसके अनुसार पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा सात दशमलव चार सात लाख जल संरचनाएं हैं। और हम बात करें कि सिक्किम में सबसे कम 134 जल संरचनाएं हैं और झीलों की सबसे ज़्यादा संख्या है तमिलनाडु में और पानी के टैंकों की सबसे ज़्यादा संख्या है आंध्र प्रदेश के अंदर। अब बताइए दोस्तों, सार्वजनिक परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों जर्मनी का जो बर्लिन शहर है ये टॉप पर रहा है। वहीं हम बात करें अपने देश का जो मुंबई शहर है, ठीक है। तो मुंबई शहर की बात करें, इस सूची में शामिल होने वाला एकमात्र भारतीय शहर है और मुंबई इस सूची में कौन से स्थान पर रहा है? 19वें स्थान पर। बताइए दोस्तों, यूएनएफपीए की रिपोर्ट के अनुसार भारत में पुरुषों और महिलाओं की एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी कि जीवित रहने की संभावना क्रमशः क्या है? तो हम बात करें पुरुषों की जीवित रहने की संभावना कितनी है? इकहत्तर साल, ठीक है। और महिलाओं के जीवित रहने की संभावना कितनी है? चौहत्तर साल। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए ICC men's test team ranking 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना देश Bharat ICC men's test team ranking 2023 में पहले स्थान पर रहा है और ऑस्ट्रेलिया दूसरे स्थान पर और इंग्लैंड तीसरे स्थान पर, साउथ अफ्रीका चौथे स्थान पर रहा है। हम बात कर लेते हैं तो आईसीसी ने क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट के लिए रैंकिंग जारी करी है 2 मई को, ठीक है। और हम बात कर लेते हैं ICC men's T twenty international team ranking 2023 में भारत पहले स्थान पर रहा है और ओडीआई की रैंकिंग में बात करें तो ओडीआई में अपन दूसरे स्थान पर रहे हैं और टेस्ट टीम रैंकिंग में अपन पहले स्थान पर रहे हैं। तो अपन टी ट्वेंटी में और टेस्ट में पहले स्थान पर, लेकिन ओडीआई में दूसरे स्थान पर रहे हैं। अब बताइए विश्व के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना देश भारत सतहत्तरवें स्थान पर रहा है सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा ट्रस्ट के द्वारा जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार न्याय दिलाने के मामले में भारत का कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा है? तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 जारी करी गई अभी रिसेंटली और इसमें न्याय दिलाने के मामले में सबसे टॉप पर रहा है कर्नाटका, ओके। और सबसे कम न्याय किसने दिलाया है, यानी कि अंतिम पायदान पर कौन सा राज्य रहा है? तो उत्तर प्रदेश जो है ये सबसे अंतिम पायदान पर रहा है। अब बताइए चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना देश भारत चुनावी लोकतंत्र सूचकांक में 108वें स्थान पर रहा है। और हम बात करें कि पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है, डेनमार्क पहले स्थान पर रहा है। और ये इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया गया? तो वी डेम इंस्टीट्यूट के द्वारा ये इंडेक्स जारी किया गया। बताइए ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना देश भारत जो है ये ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में चौथे स्थान पर रहा है, ओके। और दोस्तों ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स सेना की संख्या, राष्ट्रीय संसाधन, वित्तीय स्थिति, लॉजिस्टिक और भौगोलिक पैमाने के आधार पर देशों को रैंक करता है। और हम बात करें ये दुनिया में सबसे शक्तिशाली चार देश कौन कौन से हैं? अमेरिका पहले स्थान पर, फिर रसिया है, फिर चाइना है और अपना देश चौथे स्थान पर है। और भूटान जो है ये अंतिम पायदान पर है, यानी कि एक सौ बयालीसवें स्थान पर रहा है। अब बताइए, स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2023 के अनुसार चाइना को पछाड़कर दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश कौन सा बन गया है? सभी लोगों को पता होगा, दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश जो है ये अपना देश भारत बन गया है, ठीक है। और अपन चाइना को पछाड़कर जनसंख्या के मामले में टॉप पर आ गए हैं, ठीक है। तो यूएनएफपीए की रिपोर्ट का नाम क्या है? स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन, ठीक है। और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत अप्रैल 2023 में दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश बन गया है। अप्रैल 2023 में भारत की जनसंख्या हो गई एक सौ बयालीस करोड़ छियासी लाख, ठीक है। और चाइना को पछाड़ा है तो चाइना की जनसंख्या कितनी रह गई है? एक सौ बयालीस करोड़ संतावन लाख, ठीक है। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे कि अपने देश की जनसंख्या चाइना से ज़्यादा हो गई है, मतलब कि भारत आबादी, भारत की आबादी चाइना से करीब 30 लाख ज़्यादा हो गई है। ओके, बताइए, नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे 2021-22 में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश को सबसे अभिनव यानी कि इनोवेटिव राज्य का दर्जा दिया गया? तो सबसे अभिनव यानी कि इनोवेटिव राज्य का दर्जा जो है ये कर्नाटका को दिया गया। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी जल निकायों की पहली जनगणना में कौन सा राज्य टॉप पर रहा है? तो शायद ये क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूं कि जल निकायों की पहली जनगणना करी गई और इसमें पश्चिम बंगाल जो है ये रहा है टॉप पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रीडम हाउस इंडेक्स के अनुसार किसे दुनिया का सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा दिया गया? तो दुनिया के सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा दिया गया है तिब्बत को, ठीक है। वहीं हम बात करें इस इंडेक्स में अपना देश भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो छियासठवें स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन के द्वारा वर्ष 2023 में जारी दुनिया के महानतम स्थानों की सूची में भारत के किन स्थानों को शामिल किया गया? तो दुनिया के महानतम स्थानों की सूची में भारत के दो स्थानों को शामिल किया गया है, एक तो मयूरभंज को और दूसरा लद्दाख को। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मयूरभंज और लद्दाख को शामिल किया गया है दुनिया के सबसे महानतम स्थानों की सूची में। बताइए, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार किस देश का पासपोर्ट सबसे शक्तिशाली है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों जापान का जो पासपोर्ट है ये सबसे शक्तिशाली है। हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट फैक्टों की। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स ये पता लगाता है कि किस देश का पासपोर्ट कितना शक्तिशाली है और ये इंडेक्स हर तीन माह में जारी किया जाता है। साल में कुल ये इंडेक्स चार बार जारी किया जाता है और अभी जो हेनले पासपोर्ट index क्यू वन जारी किया गया इसमें अपना देश भारत जो है ये पचासीवें स्थान पर रहा है और जापान देश जो है ये पहले स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईक्यू एयर की वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 के अनुसार दुनिया में वायु प्रदूषण के मामले में भारत किस स्थान पर रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, भारत वायु प्रदूषण के मामले में आठवें स्थान पर रहा है। अब हम डिटेल की बात कर लेते हैं। तो हवा में प्रदूषण की जांच करने वाली एक संस्था है स्विस एजेंसी आईक्यू एयर और इसने 14 मार्च 2023 को वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 जारी करी है। इसमें भारत दुनिया का आठवां सबसे प्रदूषित देश रहा है और दुनिया के टॉप फाइव सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों की यदि हम बात करें तो पाकिस्तान का लाहौर पहले स्थान पर है, चीन का होटन दूसरे स्थान पर, भारत का भिवाड़ी तीसरे स्थान पर और नई दिल्ली चौथे स्थान पर और पाकिस्तान का पेशावर पांचवें स्थान पर रहा है। बताइए, पीएम मोदी ने टाइगर सेंसस 2022 जारी किया है, इसके अनुसार भारत में बाघों की कुल संख्या कितनी है? तो भारत में टोटल बाघ, बाघों की बात करें तो सब कितने बाघ हैं? इकतीस सौ सड़सठ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितने बाघ हैं भारत में? इकतीस सौ सड़सठ बाघ हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी ranking 2023 में कौन सी यूनिवर्सिटी पहले स्थान पर रही है? तो एशिया यूनिवर्सिटी ranking 2023 की यदि हम बात करें तो इसमें जो पेकिंग यूनिवर्सिटी है चाइना की, ये पहले स्थान पर रही है। ठीक है, ये तो हमने क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी ranking पढ़ी। इसी क्रम में एक क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ranking 2023 जारी करी गई और इसमें पहले स्थान पर कौन सी यूनिवर्सिटी रही है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और ये अमेरिका की यूनिवर्सिटी है, ये वर्ल्ड में पहले स्थान पर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, भारत का सबसे महंगा शहर है बेंगलुरु। ठीक है, हम बात करें इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की जो रिपोर्ट जारी की गई है तो इसके अनुसार भारत का सबसे महंगा शहर तो बेंगलुरु है और चेन्नई दूसरे स्थान पर है और जो अहमदाबाद है ये तीसरे स्थान पर सबसे महंगा शहर है। ओके, इसी क्रम में बताइए कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? दुनिया का सबसे महंगा शहर है अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर। ठीक है, और इसके बाद कौन सा? तो जापान का जो टोक्यो शहर है, ठीक है, जापान का जो टोक्यो शहर है ये दूसरे स्थान पर सबसे महंगा शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अपना देश भारत आठवें स्थान पर रहा है। इस क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल से समझ लेते हैं। तो एक संस्था है German Watch Climate Action Network, इसके द्वारा जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जारी किया जाता है और ये इंडेक्स इस आधार पर तैयार किया जाता है कि किस देश ने खतरनाक जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए क्या-क्या कदम उठाए हैं। अभी 2023 में देशों की स्थिति की बात करें तो तिरसठ देशों में भारत आठवें स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट में जो पहले तीन स्थान हैं ये खाली छोड़े गए हैं। ठीक है, शुरू के तीन स्थान खाली छोड़े गए हैं क्योंकि किसी भी देश ने इस सूचकांक की सभी श्रेणियों में इतना बेहतरीन प्रदर्शन नहीं किया है कि इनको पहले तीन स्थानों पर जगह दी जाए। ठीक है, तो डायरेक्टली डेनमार्क को चौथे स्थान पर रखा गया है, स्वीडन को पांचवें स्थान पर, चिली को छठे स्थान पर और ईरान को अंतिम पायदान पर यानी कि तिरसठवें स्थान पर रखा गया है।
अपने देश भारत को कौन से स्थान पर रखा गया है? तो भारत को आठवें स्थान पर रखा गया है और यही हमें याद रखना है। भारत की रैंकिंग ये पूछी ही जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अपना देश भारत पचपनवें स्थान पर रहा है। बताइए, मॉर्निंग कंसल्ट द्वारा जारी सर्वेक्षण के अनुसार दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा अपने देश के पीएम नरेंद्र मोदी जी दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिटी index 2023 के अनुसार किस देश में महिला बिलियनियर्स की संख्या सर्वाधिक रही है? तो महिला बिलियनियर्स की जो सबसे ज्यादा संख्या है ये रही है अमेरिका में। ओके, और यही हम बात करें भारत की, तो भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत पांचवें स्थान पर रहा है, ठीक है, इस इंडेक्स में। और भारत में महिला बिलियनियर्स की संख्या कितनी है? तो भारत में महिला बिलियनियर्स की संख्या जो है ये नौ है। याद रखना, महिला बिलियनियर्स की संख्या तो नौ है, और यदि इंडेक्स में बात करें कि कौन सी रैंक मिली है इंडिया को, तो रैंक मिली है पांचवी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार वैश्विक मातृ मृत्यु, मृत जन्म और नवजात मृत्यु के मामले में कौन सा देश अग्रणी रहा है? तो दोस्तों इसके अनुसार भी दुर्भाग्य से अपना देश ही अग्रणी रहा है, ठीक है। हालांकि ये बात है कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या तो भारत में है, तो सबसे ज़्यादा मृत्यु भारत में होंगी, चाहे हम मातृ मृत्यु की बात करें, मृत जन्म की बात करें और नवजात मृत्यु की बात करें, ठीक है। हालांकि मेडिकल फील्ड अभी उतना पावरफुल नहीं है इंडिया का जितना होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड लाइन इंडिया द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार देश में डिजिटल लेन देन करने वाले शीर्ष शहर में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा है? तो दोस्तों डिजिटल लेन देन के मामले में बेंगलुरु पहले स्थान पर है, नई दिल्ली दूसरे स्थान पर है, मुंबई तीसरे स्थान पर है और चेन्नई जो है ये तीसरे स्थान पर है, ठीक है। टॉप पर कौन सा शहर रहा है? बेंगलुरु शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन द्वारा जारी दुनिया के सौ सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में किस भारतीय को शामिल किया गया? तो दुनिया के सौ सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में अभिनेता शाहरुख खान को शामिल किया गया और निर्देशक एस एस राजामौली को शामिल किया गया, ठीक है। तो उपर्युक्त दोनों भारतीयों को शामिल किया गया है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, एस एस राजामौली की जो ट्रिपल आर मूवी है, ठीक है, आप लोगों ने ये मूवी जरूर देखी होगी। इस मूवी के एक सॉन्ग को अभी दो अवार्ड दिए गए हैं, ठीक है। नाटू नाटू सॉन्ग को दो अवार्ड दिए गए हैं। तो नाटू नाटू सॉन्ग को दो कौन कौन से अवार्ड दिए गए हैं ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन, लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस index 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, अड़तीसवें स्थान पर। और यदि हम डिटेल की बात करें तो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स सीमा शुल्क निकासी प्रक्रियाओं की दक्षता, परिवहन बुनियादी ढांचे की गुणवत्ता और शिपमेंट शिपमेंट की व्यवस्था में आसानी जैसे कई कारकों के आधार पर तैयार किया जाता है। इस इंडेक्स को वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। और सम्मिलित देश की बात करें तो वन थर्टी नाइन और टॉप कंट्री देश की बात करें तो सिंगापुर देश जो है टॉप पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल यूनिकॉर्न index 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है, ठीक है। तो ग्लोबल यूनिकॉर्न index 2023 में अपना देश भारत तीसरे स्थान पर रहा है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम बात करें कि ये किसके द्वारा जारी किया जाता है तो हुरुन ग्लोबल के द्वारा जारी किया जाता है। और इसमें सम्मिलित देशों की बात करें तो 138 और टॉप पर कौन-कौन से देश रहे हैं? अमेरिका पहले स्थान पर रहा है, चाइना दूसरे स्थान पर और अपना प्यारा देश जो है ये तीसरे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक मोबाइल स्पीड के मामले में दुनिया में शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? मोबाइल स्पीड की बात करें तो मोबाइल स्पीड के मामले में टॉप पर रहा है कतर देश, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक्स्ट्रा फैक्टरों से हम समझने का प्रयास करते हैं तो इंटरनेट स्पीड टेस्ट करने वाली एक टेक फर्म कंपनी है ऊकला। ऊकला ने हाल ही में ग्लोबल स्पीड टेस्ट रिपोर्ट 2023 जारी करी है और इस रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक स्तर पर विभिन्न देशों को ranking दी गई और इसमें टॉप पर रहा है कतर देश। और हम बात करें अपने देश भारत की तो भारत इस लिस्ट में साठवें स्थान पर रहा है। तो टॉप पर कौन सा देश रहा है? कतर। और भारत की स्थिति क्या है? भारत साठवें स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world athletics men's javelin ranking 2023 में नंबर वन खिलाड़ी कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, नीरज चोपड़ा। अब नीरज चोपड़ा से दो क्वेश्चन हमेशा पूछे जाएंगे। एक तो पूछा जाएगा टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर का भाला फेंक कर गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचा, ठीक है। चार साल तक ये क्वेश्चन पूछा जाएगा क्योंकि अगला जो ओलंपिक होगा ये चार साल बाद होगा, ठीक है। और अभी मई 2023 में नीरज चोपड़ा ने दोहा डायमंड लीग 2023 में अट्ठासी दशमलव छः सात मीटर के थ्रो करके पहला स्थान हासिल किया है। तो ये दो बातें आपको ज़रूर याद रखना है नीरज चोपड़ा के संबंध में। दोस्तों यहाँ पर हमने इंडेक्स और ranking से जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते थे उन सभी क्वेश्चन को डिस्कस किया है बिल्कुल डिटेल में, आसान भाषा में और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। आपको मेरे पढ़ाने का तरीका, कंटेंट की क्वालिटी और आपके bahadur sir की मेहनत कैसी लगती है आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें और इसी प्रकार से बेहतरीन कंटेंट को पढ़ने के लिए, पूरे साल के Current Affairs को पढ़ने के लिए हमारी ई बुक को बाय करके फटाफट से रिवीजन कर लीजिए और अपनी तैयारी को और भी बेहतरीन बनाकर परीक्षा में पहला स्थान या फिर हम ये कह सकते हैं कि सिलेक्शन लीजिए। साइंस की ई बुक को भी आप बाय कर सकते हैं और दोनों ई बुक का लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अंतिम क्वेश्चन है, हमेशा हमेशा की तरह ये चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। Men's hockey junior Asia cup 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? चार ऑप्शन आप लोगों के लिए दिए गए हैं और यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। Thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, भाई बहनों के साथ। आपके व्हाट्सअप, टेलीग्राम पर जितने भी स्टडीज रिलेटेड ग्रुप हों सभी ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर कीजिए। न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए सबसे पहले वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबा लीजिए। इसी प्रकार के हम ट्रेंडिंग टॉपिक पर कंटिन्यू वीडियो बनाते रहते हैं, तो प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो को आप देखिए। बाकी अभी आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। Thank you दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।